नमस्कार दोस्तो आव सी के चैनल में आपका स्वागत है जिसे आप जरन स्वेटर में, लेडिs काडि़ीजन में, जैकेट में, कूटी में, बच्चो के स्वेटर में, कैप में, हैट में, शॉक्स में, शूस में चाहे किसी भी मनचाहे प्रॉजेक्ट में अपलाई कर सकते हैं इसे बनाने के लिए चार के multiple फंदे चाहिए और दो फंदा extra से चाचार करके फंदे गिने तो last में दो फंदा आना चाहिए तो ये design का पहला line है और सामने से border बनाने के बाद पहली line में हम पहला फंदा slip कर लेंगे या फिर सीधा बन लेंगे फिर तीन फंदो को हम छोड़के देखिए इन तीन फंदो को छोड़कर पहले चौथे वाले फंदे में ऐसे slide डालेंगे और एक सीधा फंदा बना लेंगे ये हमने सीधा फंदा इसे बना लेंगे अब उन अपनी और करेंगे और इन तीन फंदो को जिसे हमने छोड़ा था अब उल्टा बना लेंगे एक, दो, तीन और ये फंदा चुकी हम बुंच के हैं तो इसले इसे गिरा देंगे फिर उन दूसरी और करेंगे और चार फंदा सीधा एक, दो, तीन, चार तो पहला फंदा एज स्टीच है और इन ही आठ फंदो को हमें पूरी लाइन में दूराना है तीन फंदो को छोड़कर पहले चौथे वाले फंदे को सीधा बुन लेंगे थोड़ा सा लंबा सा ये लूप निकालेंगे अब उन अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा उल्टा एक, दो, तीन अब उन दूसरी ओर करेंगे और अगले चार फंदे सीधे एक, दो, तीन, चार नेक्स्ट तीन फंदो को छोड़ेंगे पहले चौथे वाले फंदे को सीधा बुन लेंगे फिर उन अपनी ओर करेंगे और तीन फंदे उल्टे अब उन दूसरी ओर करेंगे अगले चार फंदे सीधे तो इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लेट कर लेंगे और लास्ट में एक फंदा बचेगा तो यह एजस्टी चार इसले इसे सीधा बना लेंगे और रॉंग साइड से सब भी फंदे उल्टे उल्टी तरफ से यानि रॉंग साइड से हमें हर लाइन उल्टा ही बनाना होगा तो उल्टी तरफ से हमने सब भी फंदे उल्टे बन लिए अब हम फिर सामने की तरफ हैं यानि फ्रंट साइड की तरफ तो अब हम चार फंदे सीधे बना लेंगे एक, दो, तीन, और चार और पांच फंदा पहला फंदा एज स्टीच है उसके बाद चार फंदा सीधा बना है उसके बाद तीन फंदों को छोड़ेंगे और चौथे वाले फंदे में सलाई डालेंगे और इसे हम सीधा फंदा बना लेंगे इसे सीधा फंदा बन लिया अब उन अपने और करेंगे और छोड़े हुए तीनों फंदों को उल्टा बन लेंगे फिर उन दूसरी ओर करेंगे और चार फंदे सीधे एक, दो, तीन, चार फिर तीन फंदों को छोड़ेंगे एक, दो, तीन और चौथे वाले फंदे को सीधा बुन लेंगे अब छोड़े हुए तीनों फंदों को उल्टा बनेंगे एक, दो, तीन और ये हमने बुन लिया है तो इसे गिरा देंगे अब उन दूसरी ओर करेंगे और चार फंदे सीधे एक, दो, तीन, चार फिर तीन फंदे छोड़ेंगे और चौथे वाले फंदे में सलाई डालेंगे और इसे हम सीधा बनाएंगे अब उनको अपनी ओर करेंगे और छोड़े हुए तीनों फंदों को उल्टा बुन लेंगे एक, दो, और तीन यह फंदा हमने बुन लिया है इसलिए इसे गिरा देंगे उन दूसरी ओर करेंगे और चार फंदे सीधे चार फंदा सीधा बुनने के बाद लास्ट फंदाय जिस्टी छे उसे भी हम सीधा बुनने के और रॉंग साइट से सभी फंदे उल्टा उल्टी साइट से हमें हर लाइन उल्टा ही बुनना होगा डिजाइन सिर्फ सामने से पड़ेगा और उल्टी साइट से सभी फंदे उल्टे पांचवे लाइन से हम फिर पहला लाइन दूर आएंगे तो देखिए फैर्स डिजाइन बनके त्यार है सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा चार लाइन का रिपीटिड डिजाइन है और डिजाइन बनके त्यार है आशा है आपको अच्छा लगा होगा तो यदि आपको पसंद आया है तो क्रिप्याई से लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें डिजाइन को अपने दोस्तों में अपने श्टेदारों में शेयर करें बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नौटिफिकेशन आपको मिलता रहे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद